हेलो फ्रेंज वेलकम तो मैं चाइनल तोड़ेव गूंग श्टार्ट वीड क्लास जिक्स जोग्रफी भूक विद फॉस्ट चेप्टर नेम इस अर्थ इन सोलर सिस्टम सो इस चेप्टर के शुराथ होती है अर्थ के बारे में बताते हुए और हमारे यूनिवर्स के बारे मे बताते हुए हमें रात को बहुत सारे तारे दिखते होंगे असमान में जो चमकते हैं जुनके लारे फ्लिकर करती है फ्लिकर करते है थोड़ी सी बुष्टी बुष्टी दिखती है फिर जाने लगती है कुछ इस तरह की फ्लिकर करती है और कुछ तारे होती जो से प्लू कर बदलता रहता है और अलाग अलाग अकार में देखने को मिलता है। जब चान्त अपने पूरी अकार में होता है एकदम गोल उसको फूल्वन बोलते हैं। तो हम इसमें बात करेंगे चलाद सेड़ल बारे में। The sun, the moon and all those objects shining in the night are called celestial bodies. So some of these bodies are very weak, hot, they are made of gas, they have their own heat and light which they emit in a large amount. These celestial bodies are called stars. The sun is also a star. So which our sun is, it is itself a warmly, it is itself a gas. So which we call the sun, the sun, the sun, is actually a star. Countless twinkle light in the night, night sky are similar to the sun but we do not feel their heat or light and they look so tiny because they are very far away from us. This is the sun, the sun that we find, the sun we find on the earth, the star we find on the planet lot but we get really nice and very dark. वाइल वाचिंग नाइट स्काई यू में नोटिस वेरियस पेटन फाउंद इन डिफेंट ग्रूप अपिस्टार दीज आरकर कॉंस्टॉलेशन इसका अर्थ है जो पेटन होता है स्टार में जिदने से कि वो कुछ जानूर के आकार के बन सके या फिर कोई स्टार जो खुद बिफेंड गिर गणा गीकष बिपलर ह्यां को वाश पता थो कि वित्तुलेशन जीन साज के लगाया करते थी सत्व स्टार जो और श्रा खुद का इसको की जा का लॉग में लोग डिशा हो का अंधाज लगाया करते थी तोसी नopardy के नहीं के दर स्टार जेर से सलहा करता है जो पोले स्टार है उसकी जगह का भी नहीं बदलती है हमेसा एक ही जगह पे रहता है जैसे आप यहां पर पिक्चर में दे सकते हैं यह है नर्थ स्टार इसको भी बलते हैं पोले स्टार जो हमारा प्रित्वी है और बाकी के प्लाने से ग्रह है जो मंगल, सेटन, निप्टन, उरनेस, जिपिटर, मार्स इन सब के खुद की लाइट नहीं होती है यह सूर्य और चंदमा के लाइट से परकासित होते हैं वर्ड प्लाने ग्रीक वर्ड प्लाने विच मेंस वंडर का मतलब है जो इधर उधर घुंता ही रहता है अर्थ अन विच वी लिव इस अ प्लानेट इट गेट अस इस हीट और लाइट से मिलती है जो यह सं है यह सं है वो हमारे धरती से काफी करीब है बाकी चीजों के कंपेर में जो हम चांद को दिखते है रहतों में वह असल में एक सेटलाइट है जो हमारे जो प्लानेट है रिवर्स में कुछ प्लानेट पास उनका खुद का चांद है जो पाना चलूरी है यह जो बख्ष में दिया है यह प्लानेट नोग को प्लानेट है आप सेटन में यह रिंग है या लो करका इसको बलते है रिंग आप यहां पर देश सकते हैं यह दिया है इमेज सन के सबसे कड़ीवे मार कड़ी उसके बाद आता है वेनस और्थ मार्स इसको यह आप देख रहें नहीं बेल्ट इसको बोलते है एक्स्तोरइड बेल्ट उसके बाद जूपितर सेटन यॉरेनस और नेपितन सो हम बात करेंगे सन के बारे में इसको यह मेंड़ किलोमेतर ऑफ यह भी तो हम स्रेड ओड बेज में बीच में जलार सिस्टम के यह बहुत बारा सूर्स है लाइट ओर हीट्र The sun is about 150 million km away from the earth जो sun की दूरी है वो धर्ती से 150 million km है Planets अब हम पढ़ेंगे planets के बारे में इसका हिंदी में कहते हैं ग्रह There are eight planets in our solar system in order of their distance from the sun They are Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Napiton आप यह प्लानेट का नाम है वो बहुत असानी से याद कर सकते हैं जैसे यहां यह है My very efficient mother just sort us nuts तो यह जो वर्ट पिंक कलर में है Capital letter यह आपको याद करने में मत करेंगे यह first letter एक्टन करते हैं Planet के निमपिले Like M से Mercury, B से Venus, Miss Earth, M से Mars तो अब हो यहां देखेंगे यह पिंक बॉक्स में Geo, Geology इसका मतलब है Study of Earth Earth के बारे में पढ़ाई Geometry, Measurement of Materials And Geoid, Resembling the Shape of Shape or from the Earth Right Shape from the Earth तब हम आगे देखते हैं All the eight planets of the solar system Move around the sun in a fixed path These paths are Inglotate They are called Orbit So, जो सभी प्लानेट है वो अपने एक ही पात पर हमें से घुमते हैं Mercury is near to the sun It takes only 88 days to complete one round among its orbit जो Mercury जो ग्रे है जो sun के सब से करीब है उसको सिफ 88 days लगते हैं एक रांड कंप्लीट करने में Venus is considered as Earth's twin because its size and shapes are very similar to the Earth Till recently So, इहां देखिए एक important information है 2006 तक प्लाइटू नामका एक राहे उसको प्लानेट बना जाता था लेकिन बाद में International Astronomical Union ने डिसाइड कि आप प्लाइट को प्लाइट नहीं ड्राइट पालें प्लानेट कहा जाएगा तो हम अब नेक्स तेखेंगे the Earth The Earth is the third nearest planet to the Sun In size, it is the fifth largest planet It is slightly flattened and at the pole That is why the shape is described as a geoid Geoid means the Earth-like shape Geoid means a little bit cool akarka shape जो north and south, south, upper or niche से थोरा सा दबा होता है और उसका बाहरी और हिशा उप्रावा होता है So, हम बात करेंगे The Earth is neither too hot nor too cold And has water and air Which are very essential for our survival This year has life supporting gases like oxygen Because of this reason, the Earth is a unique planet in our solar system So, in some planets में, Earth है कैसा प्लानेट है जिसके पास खुद का पानी है यर है, उसमें oxygen है नहीं जादा ये गरम है, नहीं जादा ये ठंडा है हमारे अर्थ को ब्लू प्लानेट भी कहा जाता है कि इसका two-thirds भाग पानी से भारा हुआ है The Moon अब हम बात करेंगे, The Moon के बारे में Our Earth has only one satellite, that is the Moon हमारे प्रिथवी है, Earth उसके पास एकी satellite है वो है चंद्रमा Its diameter is only one quarter that the Earth तो diameter आप समझते है diameter का मतलब है, किसी भी गोल अकार सरकल कर बीज से एक लाइन खिचना उसको बोलते है diameter जो Moon है, Earth के one fourth diameter है It is about 384,400 km away from us यह चंद्रमा भी बहुत काफी दूर है हमारे प्रिथवी से The Moon moves around the Earth In about 27 days, it takes exactly the same time to complete one spin So, यह चंद्रमा है, वो हमारे प्रिथवी का चकर कारता रहता है इसको पूरा चकर कारने में 27 दिल लगता है इसलिए चंद्रमा हमेसा अलग अलग जगह पे दिखता है अलग पोजिशन में, अलग सेप में हम चंद्रमा को सिफ एक ही ओड से देख सकते हैं क्योंकि हमेसे चलता रहता है The Moon does not have any condition favorable in life The mountains, plane and depression on it तो अपने चंद्रमा में देखा होगा है यहां पे लोग को कहती भी सुना होगा चांद में दागे ओ दाग क्यों है, क्योंकि देखिए चंद्रमा पे mountain से, plane से, depressions भी है जो mountain है, उनके सेडो दिखते हैं उनके सेडो के वज़र से चंद्रमा में कुछ दब्बे दिखाई देते हैं अब हम पढ़ेंगे एस्ट्रोइड के बारे में Apart from the star, planet and satellite, there are numerous tiny bodies which also move around the sun These are bodies called as asteroid They are found between the orbits of Mars and Jupiter because they are viewed as a asteroid as a part of planet which exploded many years ago तो हमें आपको दिखाना चाहेंगे इस इमेज में एस्ट्रोइड के बारे में, दिखिए ये बहुत जूम हो गया ये, sorry इसको एस्ट्रोइड बेल, ये कुछ पत्थर जैसे दिखते हैं आपको यहां भी दिखा देंगे जा ये बाला, ये बाला इसको पोलते है, isteroide ये भी दिखिए इस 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 होते रहते हैं तो हम निच्ट परेंगे, Metro metroid के बारे में दिखिए परेंगे, the small piece of rocks which move from around the sun are called metroid sometime these metroid come near the earth and tend to drop upon it during this process due to friction and with here the gate heated up and burn it caused a flash of light sometime a metroid without being completely burn, fall on the earth and create a hollow so अपने सुना होगा बहुत बार कि metroid जमीन पर गिरा, धर्टी पर गिरा और वो जहां पर गिरता है वापे बहुत बारा होल गड़ा हो जाता है और ये वाक्य में पहले भी हो चुका है metroid पहले भी धर्टी पर गिरा हुआ है गिरे हुए तो अब हम बात करेंगे galaxy, galaxy बहुत बढ़ा है इसमें बहुत सारे तारे हैं और उसके बाद है milky way milky way को पहले ancient India में आकास गंगा भी कहा जाता है galaxy is a huge system of billions of stars and clouds of dust and gases galaxy है उसमें बहुत सारे billions of stars है clouds है और gases है there are millions of such galaxy in that make the universe और इस गलेक्सी है वो भी बहुत सारे है millions में जो सब मिलकर एक universe बनाते है it is difficult to imagine how big the universe is scientists are still trying to find out more and more about it we are not certain about the size but we know that all of us you and I belong to this universe तो अब तक scientists भी नहीं पता लगा पाए है कि universe आखिर में कितना बड़ा है but हम सभी हम सभी इंसान जीवजन तू even और और star, chandrma, sun सभी जो चीजे वो universe को बिलंग करते है so यह आप यहाँ यह देखिये यह माल लिजिए यह आप लोग है या फिर हम है कोई भी लोग है हम यहाँ है, हम है आर्थ के अंदर उसके बाद अदा है solar system हम है, आर्थ है solar system में solar system में, milky way galaxy में, milky way है millions and millions of milky ways are there और वो सब है universe में अब सूच लिजिए, universe कितना बड़ा है थैंक यू झाल झाल